मैं विकास दुबे कानपुर वाला। ये लाइन तो आपको याद होगी, विकास दुबे भी आपको याद होगा और वो बिकरू गांव भी आपको याद हुआ होगा जहां पर आठ पुलिसकर्मियों को गोली मार दी गई थी और उसके बाद से बिकरू गांव जो है वो सुर्खियों में रहा था। इस समय हम बिकरू गांव में ही मौजूद हैं। बिकरू गांव की प्रधान मधु जी हमारे साथ हैं। मधु जी, बहुत स्वागत आपका CRIME TAK पर। और मेरा पहला सवाल यही कि तब के बिकरू गांव में और अब के बिकरू गांव में कितना अंतर है और वो अंतर क्या है?
तब के बिकरू गांव में और इस बिकरू गांव में जो दहशत थी वो अब नहीं रह गई है, वो ख़त्म हो गई है। और लोग अब अपने हिसाब से रहते हैं और अपने हिसाब से काम करते हैं और अपने हिसाब से जो भी करना है उन्हें वो करते हैं।
पहले किसका हिसाब था?
पहले तो विकास का ही चलता था।
हर हर चीज़ में इंटरफेरेंस थी?
हर चीज़ में इंटरफेयर। उन्हें जो चीज़ अच्छी लगती थी वो वही करवाते थे, अगर जो चीज़ नहीं अच्छी लगती थी वो उसके खिलाफ कोई बोलता भी नहीं था।
अच्छा, क्योंकि चुनाव है तो चुनाव पर पहले क्या असर होता था विकास दुबे का और किस तरीके से जो वोट है वो उनके इशारे पर ही डाले जाते थे, और इस बार क्या इस बार निष्पक्ष चुनाव होने हैं?
जी जी, इस वक्त इस बार तो बिल्कुल निष्पक्ष चुनाव होना है, क्योंकि पहले जो होता था कि जो भी पार्टी होती थी वो विकास के घर पर ही आती थी और सारी सेटिंग वहीं पर होती थी और विकास जो बोलते थे उसी पार्टी को लोग वोट देते थे।
यानी कि विकास दुबे के इशारे पर ही यहाँ से जो नेता चुना जाता था।
बिल्कुल उस जी, बस उसने जो कहा उसी को वोट दिया जाता था और वही जीतता था।
अच्छा, गांव के लोगों से बात करने की कोशिश की, कोई बोलना नहीं चाह रहा है कुछ, तो क्या डर है किसी चीज़ का? क्योंकि विकास दुबे तो अब नहीं है, अब किस चीज़ का खौफ है, क्यों नहीं लोग बोल पा रहे हैं अब कैमरे पर?
अब पता नहीं क्यों नहीं बोलते हैं या उनको हेजिटेशन होती है बोलने में।
हम्म।
वैसे तो अब उसके बारे में कोई उन लोगों को दिक्कत रही भी नहीं है, क्योंकि अब वो है नहीं तो कोई खौफ है नहीं उसका।
अच्छा, विकास दुबे के परिवार का कोई सदस्य या जो विकास दुबे का बहुत बड़ा साम्राज्य था, बहुत सारे लोग गुंडे बदमाश विकास दुबे के सानिध्य में रहते थे, तो क्या उनका कोई भी अब कोई हलचल यहाँ पर देखने को मिलती है, कोई भी थोड़ा सा भी असर दिखने को मिलता है क्या?
नहीं, अब हलचल कोई उनकी नहीं, क्योंकि हम हम लोगों की इतनी मदद जो प्रशासन की तरफ से हुई है उस उस वजह से लोग अब कुछ कर नहीं सकते और कुछ उन, उनका डर है तो अब कुछ भी नहीं होता है।
अच्छा, अब तो आप प्रधान हैं और आप अपने हिसाब से गांव का जो विकास कार्य है वो करवा रहे होंगी। पिछले लगभग 25 सालों से प्रधान और यहाँ पर जो भी पद होते थे वो सब विकास दुबे के घर वालों के पास ही होते थे।
जी जी जी।
तो उस समय पर विकास ने हुआ था क्या कुछ?
आ, उस समय विकास तो वो कराता ही रहता था, ऐसा नहीं कि काम नहीं कराता, काम वो कराता रहता था अपने गांव में आसपास जहाँ भी उसका वो होता था वो काम कराता रहता था, ऐसा नहीं कि काम नहीं कराता था।
हम्म।
लेकिन उसके अंदर की क्या प्रवृत्ति थी वो नहीं लोग जानते थे।
अच्छा।
मतलब लोगों के लिए मसीहा भी था और उसके अंदर की जो खूंखार खूंखार वो अंदर से उसका था वो वो लोग इतना नहीं जानते थे।
हम्म हम्म। इस बार जो चुनाव होने वाले हैं, चल रहे हैं, हालांकि यहाँ पर जैसे वोटिंग होने वाली है अगले चरण में, तो हालांकि पहले तो अच्छा खासा असर क्या कहें विकास दुबे के इशारे पर ही सब काम होते थे। इस बार भी चुनाव पर क्या कोई क्राइम ऐसा फैक्टर है या कोई ऐसी अपराध की, अपराध से जुड़ा हुआ कोई भी ऐसी चीज़ जिसका असर इस बार चुनाव पर है?
नहीं नहीं, क्राइम से जुड़ा अब कोई नहीं, क्योंकि अब ऐसा कोई रहा ही नहीं है जिससे क्राइम से रिलेटेड कुछ यहाँ पर अब हो, तो अब तो सब लोग स्वतंत्र हैं बिल्कुल।
निष्पक्ष तौर पर वोट डालेंगे अपने मन मर्जी।
जी बिल्कुल, अब तो बिल्कुल अपनी मर्ज़ी से जहाँ मन होगा उनका वहाँ डालेंगे।
बहुत शुक्रिया मधु जी आपका CRIME TAK से बात करने के।
धन्यवाद।